मौनिका अगरवाल यौर्श्यूर्गाइट और टारोगाजविडर तो टुड़े विए गई टॉक अबाउट लोगों ने सुना होगा जिन्होंने नहीं सुना होगा मैं बता देती हो हमारा जो माइन्ड होता है उसके दो पार्ट होते हैं conscious और subconscious mind conscious mind वह होता है जिससे हम सुन रहे हैं बात करें हैं जो हमें पता चल रहा है subconscious mind यानि कि अवचेतन मन वह होता है जो कारण होता है हमारी जिंदगी में हर चीज़ जो हो रही है क्योंकि वहीं पे हमारी past life memories stored होती है वहीं पे हमारे वो सारे इवेंट store होते हैं जो हम इग्नोर करें या हम दिल से लगा ले हर तरह की memories हर तरह की चीज़ें चाहे वो खुशियां हो चाहे गम हो वहीं store होती है वहीं सारी वाइप्रेट होती है ब्रहमान में जाकर और वैसी चीज़े हमारी life में आती है जैसे कि हम कहते हैं कि यार हम तो बहुत पूजा कर रहे हैं मैं तो सुबह शाम दिन में चाज और घंटे पूजा कर रही हूं मैं अपने बच्चों के लिए बहुत कुछ मांग रही हूं जो कि कई ladies की complaint होती है बट फिर भी मेरी इतनी पूजा पाट लग क्यों नहीं रहा ह मैं इतना पूजा पाट करती हूं फिर भी मेरे साथ अच्छा क्यों नहीं हो रहा है क्यों जरा सोचिए जब आप पूजा कर रहे हैं तो आप भगवान से क्या बोल रहे हैं आप यह बोल रहे हैं कि भगवान मेरे पास पैसे नहीं है मुझे पैसे दे दीजिए मेरे पास का तो आप जो बोल रही हैं वोही तो भगवान तथास्तु कर रहा है किस भगवान मिरी प Epic कमी ए मुझे पैसे देजिए भगवान नियकाए तथास्तु कि तो आपने पुछचा थो है किस ने available कि जो हम प्रघुरित करते हैं और धो हम अच्छा मुझे इतना अच्छा क्यों नहीं मिला अरे भई उस भगवान की क्या कसूर है वो तो बिचारा जो आप मांग रहे हो वो आपको देता चाहरा है न तो इसको कहते हैं law of attraction कि जो आप कहते हो जो आप सोसते हो जो आप बोलते हो वही आप आप करते हो अब मैं आपको बताती हो law of attraction की कुछ टिप्स जिससे आप अपनी जिंदगी में चेंजिस ला सकते हैं यानि कि जब आप पैसे ले रहे हैं किसी से जब आप ऐसे एक्सेप कर रहे हैं चाहिए अपने वर्क के लिए चाहिए किसी भी चीज के लिए लेफ्ट हैं से मानती है राइट है वो मारा giving का होता है तो receiving hand से आप receive करेंगे giving hand से आप देंगे अगर आप उल्टा कर रहे हैं तो आप अपनी लाइफ में उल्टी चीजिए अट्राक कर रहे हैं तो आप left hand से पैसे लें आपका intention मन में यह होना चाहिए कि जो भी इनसान मुझे पैसे दे है मुझे पास money आ रहा है उसकी जो भाव है या जो इसकी energies है वो उसके पास for example आप एक दुकान चलाते हैं आपके पास कोई गरहा काया उसको किसी चीज की जरूरत है तो उसको लेनी लेनी है लेकिन हो सकता है उसके अपने जीवन में पैसे की कमी और वो बिचारा किलस के ल और हमारे हैं दूसरा जब आप किसी ऐसे दे रहे हैं राइट हैं तंक हमारा giving का होता है और जब पैसे धियान रखेंगे कि जहां पर जसे नोट होता है उस पर 500 रुपे लिखा होता है तो वो देने वाले की तरफ हो जब आप देने नोट का जो लिखा होए पार्ड वो धर करें आप अगर नहीं पर थ्यान रहे तो आप राइटिंग से दे और आपका इंटेंशन यह रहना चाहिए कि मेरे हाथ से जो पैसे निकल रहे हैं वो युनिवर्स मुझे मल्टिप्लाइ करके वापस कर रहा है मतलब मेरे को मल्टिप्लाइ करके उतली इंकम हो रही है और मु पोच रही है वो तो important है लेकिन उसे ज्यादा important होते है भाव कहते हैं विचार बनाई जिंदगी विचार ने बनाई जिंदगी नहीं भाव बनाई जिंदगी एक बहुत पुरानी एक the secret करके एक movie है जिसमें इस चीज़ पर फोकस करा गया है कि विचार बनाई जिंदगी प अगर हम एक serial का shooting कर रहे हैं दो actor आपस में fight कर रहे हैं एक दूसरे को abuse कर रहे हैं तो इसका मतब यह नहीं कि वो दुश्मर हो जाएं क्यों कि उन्हें अंदर से पता है कि हम acting कर रहे हैं शूट के बाद their friends तो इसका मतब उनके भाव नहीं चेंज हुए उनके सिफ thoughts चेंज ह इसलिए आप उपर से आप सोचते जा रहे हो कि मेरे पास बहुत सारा पैसा है आप information कर रहे हो लेकिन आपके भाव नहीं चेंज हो रहे हैं आप बिलीव नहीं कर पा रहे हो तो आपके लाइफ में कोई चेंज नहीं आएगा आप सोचते रहेंगे कि मुझे बाइक खरीदन सालबर बात परी आपके बास बाइक नहीं क्योंकि आप बिलीव तो करी नहीं पा रहे हैं कि मैं भाइक खरीच सकता हूं या मैं गारी खरीच सकता हूं तो बिलीव करना इंपोर्टेंट होता है तो अपने भावो को चेंज करिए उसके अलावा में आपको एक छोड़ा से जो आपको law of reduction में help करेगा, आपने एक paper लेना है, एक square, sorry, rectangular shape में एक paper ले लिजिए, इतना बड़ा सा चेक के size का, जो एक normal check होता है, उसके size का एक paper ले लिजिए, उस पे red pen से एक check बनाई है, चेक के से बनाना है, उपर लिखना है, universal bank unlimited, account pay, pay to अपना नाम, मालीजे, मेरा नाम है Monika Garwal, to pay to Monika Garwal, amount लिखना है, for example, 1 lakh rupees, या 1,000 rupees, या 10,000 rupees, और उपर date डाल देना है, जिस date पे आप बना रहे हैं, और नीचे लिख देना है, कि this is my monthly income, और yearly income, जो भी आप amount कर रहे हो, और नीचे आपने sign की जगे, एक छोटा सा जिनी बना देना है, और लिखना है, your wish is my command, universe, यह कहता है, कि जो आप बोलोगे, मैं उस पे तथास्तू करूँगा, मैं उसको पूरा करूँगा, तो universal bank में पैसे की कोई कमी नहीं है, आपने universal bank unlimited का एक चेक बनाना है, लेकिन ये चीज़ धियान रखिए, कि अगर आप एक लाक रुपे कमा रहे हैं, तो एक करोड का च चाहिए, आप 1.5 का बनाईए, 1.3 का बनाईए, जब वहां तक एक consistent income आने लगे तब आप आगे बढ़ाईए, दूसरा अपने profession and अपनी capabilities को भी मैच करके बनाईए, आप इन चीज़ों का अजमा के देखिए, दावा है मेरा कि आपकी जिंदगी में बहुत positive change आएंगे, औ और complain करना बन करिये, thanks करना शुडू करिये, भगवान के आगे जो अब बैठते हैं, ये मन बोलिए कि मेरे पास बगवान 2 टाइम की रोटी नहीं है खाने के लिए, बोलिए कि भगवान थैंक्यू, आपने मुझे एक टाइम की रोटी दीखाने के लिए, और देखिए फिर आपके जिंदगी में कितना change आता है Thank you so much